हेलो स्टूडेंट्स, मैं प्रणय वर्मा स्वागत करता हूं आपका Magnet Brains Hindi में। तो चलिए आज का जो Video है ना वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज हम करने वाले हैं कक्षा सातवीं की एनसीईआरटी बुक से हमारा अध्याय 6, जिसका नाम है त्रिभुज और उसके गुण। और आज करेंगे प्रश्नावली 6.1 और हमने इसका एक इंट्रोडक्शन बना लिया है, वो भी आप जरूर देखिएगा, क्योंकि इंट्रोडक्शन के अंदर वो सारी चीजें होती है जो हम लोग Chapter के अंदर करते हैं। चलिए आइए देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन है जो हम अपनी प्रश्नावली 6.1 के अंदर करने वाले हैं। आइए देखते हैं। यहां पर दिया है त्रिभुज PQR में भुजा QR और मध्य बिंदु D है। अब मुझे बताना है कि इसके अंदर PM को क्या कहेंगे और PD को क्या कहेंगे, है ना। सबसे पहली बात मैंने आपको बताया था कि जब भी हम लोग माध्यिका और शीर्षलंब के बारे में बात करते हैं तो माध्यिका और शीर्षलंब क्या होते हैं मैं आपको बता देता हूं। देखिए एक बार यहां पे और क्लियर कर देता हूं। जैसे ये त्रिभुज है तो त्रिभुज जो होता है वो हमारा ऐसा होता है, ठीक है ना। अब उसके बाद यहां पर ए, बी और सी, अगर मैं त्रिभुज के बीचों बीच एक लाइन खींचता हूं, ठीक है ना, जो त्रिभुज को दो पार्ट में बराबर भागों में बांट देती है, मतलब यहां पर ये और ये, मान के चलिए यहां पर ये है ई, तो यहां पर ये हो गया बीई बराबर EC, ठीक है। तब तो मैं कहूंगा कि ये माध्यिका है। क्या हो गया ये माध्यिका, ठीक है ना। ये माध्यिका मतलब जो त्रिभुज को बराबर दो भागों में बांट दे वो कहलाती है माध्यिका। माध्यिका मतलब मध्य लाइन, आया समझ में। तो यहां पर आपको पीएम क्या दिख रहा है, पीडी क्या दिख रहा है, पीडी आपको यहां पर क्या दिख रही है, एक माध्यिका दिख रही है। तो हम लिखेंगे यहां पर पीडी जो क्या है, यहां पर माध्यिका, ठीक है, पीडी हो गया यहां पर माध्यिका। अब बात कर रहे हैं पीएम की, तो पीएम कहलाएगा यहां पे शीर्ष लंब, शीर्ष से त्रिभुज की भुजा पे डाला गया लंब। अब इसको लंब क्यों कहते हैं, क्योंकि यहां पर ये 90 डिग्री का एंगल बना रहा है, है ना। ध्यान रखना, अगर मैं इसमें यहां पर ये 90 डिग्री लगा दूं तो ये भी शीर्ष लंब हो जाएगा, आया समझ में। लेकिन ये माध्यिका है इसलिए मैंने इसको माध्यिका बताया, इसलिए मैंने यहां पर इसको 90 डिग्री नहीं बताया। तो ये क्या हो गया, ये हमारा पीएम क्या है, शीर्ष लंब है, शीर्ष लंब है, ठीक है ना, ये हमारा शीर्ष लंब है। तो यहां पर देखिए माध्यिका भी त्रिभुज में तीनों प्रकार से बनाई जा सकती है और शीर्ष लंब भी तीनों प्रकार से बनाए जा सकते हैं। देखिए कैसे, ये मैं आपको एक बार और क्लियर कर देता हूं। बट फर्क क्या होता है, फर्क ये होता है कि यहां पर जो त्रिभुज होता है तो त्रिभुज के तो तीनों ही कोण होते हैं, तीनों ही कोण होते हैं, तो मतलब ये है ए, ये है बी और ये सी, तो ये ऐसा भी बन जाएगा, ठीक है। दूसरी बात, ये है ए, ये बी और ये सी, ये ऐसा भी बन जाएगा, ठीक है। और उसके बाद ये है तीसरा ए, बी और सी, ये माध्यिका ऐसे भी बन जाएगी। लेकिन अगर मैं इसमें 90 डिग्री प्रेजेंट कर दूं तो यही चीज क्या बन जाती है, यही चीज बन जाती है शीर्ष लंब। आया समझ में? अब मुझे बताएं क्या क्यूएम और बराबर क्यूआर एमआर है? क्यूएम बराबर एमआर नहीं, नहीं है। क्यों? क्योंकि भाई ये तो शीर्ष लंब है, है ना। अब देखा जाए तो यहां पर ये क्या है, यहां पर हमारा ये क्या है, ये क्या है, ये हमारा है माध्यिका है। तो माध्यिका तो हमारी क्या है, पीडी है। माध्यिका क्या है हमारी, पीडी है। यहां पर हम लिखेंगे, यहां माध्यिका, यहां माध्यिका पीडी है, अर्थात क्यूडी बराबर डीआर होगा, ठीक है, क्यूडी बराबर डीआर होगा, है ना। यहां क्यूएम बराबर एमआर नहीं होगा, क्यूएम बराबर एमआर नहीं होगा, क्योंकि जो माध्यिका होती है वो उसको बराबर दो भागों में बांटती है। लेकिन ये क्या है, ये तो शीर्ष लंब है। अब आप खुद देख लो, यहां से यहां तक का डिस्टेंस इतना है और यहां से यहां तक का डिस्टेंस बहुत कम है, तो यहां पर क्यूएम बराबर एमआर नहीं होगा। तो हम लोगों ने उसको एक छोटे रीजन देकर हमने उसको ये बता दिया कि भाई ये चीज नहीं हो सकती है। तो यहां पर इसको हो गया क्लियर। चलिए आते हैं अब अपने अगले क्वेश्चन पे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, निम्नलिखित में अनुमान से आकृति खींचिए। अब यहां पर मुझे अनुमान से आकृति खींचना है कि भाई एबीसी में बी एक माध्यिका है। तो सबसे पहले मैं पहला करता हूं, एक त्रिभुज बनाता हूं, यह त्रिभुज है, ठीक है, यह त्रिभुज है। त्रिभुज कौन सा बोला है, एबीसी, ए बी और सी। तो मुझे बोला है कि बी एक माध्यिका है, तो बी एक माध्यिका है तो आप ये माध्यिका ऐसी बना लो, ठीक है, या फिर आप इसको ऐसा भी बना सकते हो, त्रिभुज ये है ए, ये है बी और ये सी, तो आप ये माध्यिका ऐसे भी खींच सकते हो। आया समझ में? देखो त्रिभुज में तीनों कोण होते हैं, तीनों कोण के हिसाब से त्रिभुज को कोई सा भी बोल सकते हैं, या इसको एबीसी बोल सकता हूं, या बीएसी बोल सकता हूं, या बीसीए भी बोल सकता हूं, लेकिन ज्यादातर एबीसी हमारे क्या है, हमारे अल्फाबेट में एबीसी एबीसी होता है, इसलिए हमारे दिमाग में वो रहता है। त्रिभुज को उसके तीनों कोण में से कहीं से भी कोई से कोण से बोल सकते हैं। आया समझ में? तो यहां पर जो त्रिभुज है उसमें माध्यिका या तो मैं ऐसा भी बता सकता हूं ए बी सी, और यहां पर जो है ये ई है, ये माध्यिका है, तो यहां पर ई भी क्या हो जाएगा, ये माध्यिका हो जाएगी। तो आप इसको ऐसे भी बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। दोनों ही तरीके से ये माध्यिका बिल्कुल सही है। तो पहला हो गया क्वेश्चन कंप्लीट। दूसरा क्या है, त्रिभुज PQR में PQ तथा PR, ठीक है, त्रिभुज के शीर्ष लंब है। अब देखिए यहां पर शीर्ष लंब बनाना है। शीर्ष लंब का मतलब क्या होता है, 90 डिग्री का एंगल बनाए। 90 डिग्री का एंगल बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, शीर्ष लंब किस तरह से बनाऊंगा, चलिए ये पहला हो जाता है। तो आप लोगों को ये दोनों जो त्रिभुज हैं ये दोनों इस तरह से बनाए जा सकते हैं, या आप लोग इसको तीसरे तरीके से भी बना सकते हैं जहां पर बी इधर हो जाएगा तो ये माध्यिका इधर से आ जाएगी। तो मैंने क्या बताया, माध्यिका क्यों बता रहा हूं, क्योंकि यहां पर मैं क्या बता रहा हूं, कोई यहां पर एंगल शो नहीं कर रहा हूं मैं, क्या कोई एंगल शो नहीं कर रहा हूं। अगर मेरे को शीर्षलंब बनाने का बोलते तो वो शीर्षलंब के लिए क्या होता, इधर 90 और इधर 90 का एंगल बनाते। चलिए अब करते हैं question number second. Question number second में क्या दिया हुआ, आइए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड में है त्रिभुज PQR में है ना, PR तथा PR तथा PQ तथा PR त्रिभुज के शीर्ष लंब है, मतलब P जो है ना वो सेंटर पे आ रहा है। तो चलिए यहां पर मैं बनाता हूं एक त्रिभुज, यहां ले लेता हूं मैं P, ये 90 है, तो यहां पर मैं ले लूंगा, यहां पे ले लूंगा मैं Q और यहां ले लूंगा R, ठीक है। अब देखिए शीर्ष लंब, ये PQ और PR, ये क्या हो गए, शीर्ष लंब हो गए। तो हम लोग इसको इस आकृति को इस तरह से बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो ये वाला हमारा सेकंड वाले का है कि भाई त्रिभुज PQ में P क्या है, समकोण है, या यहां पर हमारा जो PQ है वो इसके लिए समकोण है और मतलब जो है शीर्ष लंब है, और PR है वो यहां पर शीर्ष लंब है। तो यहां पर इस त्रिभुज को बनाने का इससे बढ़िया मेथड और कोई सा नहीं है कि इसको शीर्ष लंब कैसे बनाया जा सकता है। तो ये सेकंड क्वेश्चन था, बहुत छोटा था और बहुत ही स्वीट था। थर्ड वाले पे आते हैं। थर्ड वाले में दिया है एक्स वाई जेड में वाई एल एक्स शीर्ष लंब उसके बहिर्भाग में बनाइए। अब देखिए बहिर्भाग में कैसे बनेगा। बहिर्भाग में बनाने के लिए हमारे पास इसको बनाने के क्या तरीका हो सकता है कि ये बहिर्भाग में बन जाए। भाई बहिर्भाग में बनाना है तो बहिर्भाग में बनाने के लिए मुझे त्रिभुज कैसा बनाना पड़ेगा, मुझे त्रिभुज बनाना पड़ेगा कुछ इस तरह से, ये ये त्रिभुज बनाना पड़ेगा। तो यहां पर ले लूंगा मैं y x और z। अब यहां पर ये जो है, यहां पर जो है वाई एल, तो वो जो बहिर्भाग में बनाऊंगा ना वो ऐसा बन जाएगा, बहिर्भाग में कुछ ऐसा बनेगा, ये बहिर्भाग में, तो ये हो जाएगा एल, वाई एल बहिर्भाग में, ठीक है। तो ये इस तरह से बहिर्भाग में बनता है और इसका बहुत और दूसरे तरीके भी हो सकते हैं इसको बनाने के, कैसे बना सकते हो। वैसे ये सबसे बेस्ट तरीका क्योंकि बाहर की तरफ बना था, तो एक यही त्रिभुज होता है जिसमें मैं जो बाहर की तरफ से शीर्ष लंब बना सकता हूं। तो ये इसका तरीका है बनाने का, जो कि हम लोगों ने सीखा। यहां तीनों क्वेश्चन हमने करे जो कि बहुत ही अच्छे से, बहुत ही छोटी एक्सरसाइज है और इसको करने का हमने कैसे तरीके देखे यहां पर मैंने वो भी बताया। और उसके बाद आपके बहुत सारे जो डाउट है वो इससे आपके क्लियर भी हो गए होंगे। चलिए आते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे, देखते हैं क्या दिया हुआ है। दिया है आकृति खींचकर पुष्टि कीजिए कि एक समद्विबाहु, समद्विबाहु त्रिभुज में शीर्ष लंब व माध्यिका एक ही रेखाखंड हो सकते हैं। सबसे पहले समद्विबाहु त्रिभुज होता क्या है मैं आपको बताता हूं। जैसे मान के चलिए हल पे आते हैं, यह आपका है समद्विबाहु त्रिभुज। समद्विबाहु का मतलब क्या होता है? समान दो भुजाओं वाला, ठीक है। समद्विबाहु का मतलब क्या होता है? समान दो भुजाओं वाला। तो भाई मैंने समद्विबाहु त्रिभुज बनाया, ये लीजिए, ये एक समद्विबाहु है जिसमें ये ए है, ये बी है और ये सी है, ठीक है ना। अब समद्विबाहु में क्या होता है? समान भुजा होती है, ये वाली भुजा और ये वाली भुजा समान होती है, और भुजा पे बनने वाले, समान भुजाओं पे बनने वाले जो कोण होते हैं ना, ये भी क्या होते हैं? समान होते हैं, ठीक है, ये होते हैं। अब मुझे क्या बोला है कि समद्विबाहु त्रिभुज में शीर्ष लंब व माध्यिका एक ही रेखाखंड हो सकते हैं। तो भाई ये है हमारा माध्यिका और यही हमारा शीर्ष लंब भी हो सकता है। तो यहां पर इसका हमने ये बताया कि भाई ये जो समद्विबाहु त्रिभुज है, हाँ इसके अंदर ये जो है, ये जो है क्योंकि इसके अंदर बिल्कुल शीर्ष से आ रहा है, तो यहां पर हम लोग कह सकते हैं कि भाई समद्विबाहु त्रिभुज में शीर्ष लंब माध्यिका एक ही रेखाखंड हो सकते हैं। हम बोलेंगे हाँ, हमारी आकृति से हमको ये बिल्कुल देखा जा सकता है कि यहां पर इसका जो शीर्ष लंब है और माध्यिका समबाहु त्रिभुज में हम लिख सकते हैं आकृति से ये देखा जा सकता है, अतः आकृति से यह देखा जा सकता है, यह देखा जा सकता है कि समद्विबाहु त्रिभुज में, समद्विबाहु त्रिभुज में, त्रिभुज में माध्यिका, माध्यिका और शीर्ष लंब, शीर्ष लंब, माध्यिका और शीर्ष लंब एक ही रेखाखंड हो सकते हैं, एक ही रेखाखंड हो सकते हैं, ठीक है ना। क्योंकि, क्योंकि ये तो समद्विबाहु त्रिभुज में है और कहीं ना कहीं ये हमारे उसमें भी हो सकता है, किसमें, सम त्रिभुज में भी हो सकता है, पर ये उसमें नहीं हो सकता। किसमें, हमारे जो, अ, अधिक कोण है जिसमें विषम बाहु है उसमें नहीं हो सकता, क्योंकि उसके अंदर जो है उसमें तीनों ही चीजें अलग-अलग होती है, तो उसमें जो त्रिभुज का जो सेंटर है वो कहीं अलग ही जाएगा। इसलिए माध्यिका और जो विकर्ण है, माध्यिका और जो शीर्षलंब है वो उसके अंदर एक जैसे नहीं हो सकते, लाइक इस तरह से। ये, ये हमारा विषमबाहु त्रिभुज है, ठीक है। अब विषमबाहु है तो भाई विषमबाहु में इसका जो सेंटर होगा वो तो यहां जाएगा, पर जो त्रिभुज की जो लंबाई है शीर्ष लंब वो हमारा ऐसा आता है ये। तो यहां पर हम बिल्कुल अपने त्रिभुज से एक्सप्लेन कर सकते हैं कि हाँ भाई ये केवल इन्हीं में ही पॉसिबल है और हमने इसको इस तरह से सॉल्व किया, जो ये हमें बताती भी है। तो यहां पर हमारी जो प्रश्नावली है कौन सी, 6.1, वो खत्म होती है, जो कि बहुत ही स्वीट और बहुत ही प्यारी एक्सरसाइज थी, जिसको हमने विथ एक्सप्लेनेशन देखा और जो जो पूछा था वो हमने यहां पर किया भी। तो बस आप लोगों को करना क्या है, आप लोगों को हमारे साथ बने रहना है। आप लोग हमारे साथ बने कैसे रखते हैं, हमारे वीडियो को वॉच कैसे कर सकते हैं, तो बस बहुत छोटी सी प्रोसेस है। करना क्या है, सबसे पहले जाइए गूगल पे, वहां Magnet Brains को टाइप करिए। जब आप वहां पे इसको टाइप करेंगे ना तो आप लोग पहुंच जाएंगे यहां पर, क्योंकि यहां जो लिखा है ना वो हम करके भी दिखाते हैं। जी हाँ, 100% फ्री एजुकेशन प्लेटफॉर्म है नंबर 1। यहां पर किसी भी पढ़ाई के लिए आपको कोई चार्ज नहीं लेना है, बस आपको फ्री में पढ़ाई करना है और अपनी पढ़ाई को बहुत आगे तक ले जाना है, क्योंकि हम आपके साथ आगे तक बने हुए हैं, बहुत आगे तक हमारी क्लासेस हैं। यहां तक आपकी जो भी आप लोग ट्वेल्थ मतलब आगे जो भी आप करोगे सारे कोर्सेज यहां पे अवेलेबल हैं। और उसके बाद जब आप उस पर टाइप कर लेंगे तो यहां पर आप लोग देख रहे हैं कि हिंदी मीडियम में आपको सारी क्लासेस देखने को मिलेगी। सेवन पे आप क्लिक करेंगे तो मैथ्स पे आप लोग यहां पर आ जाएंगे और उसके बाद यहां पर वॉच now पे क्लिक करेंगे तो मैथ्स की एक पर्टिकुलरली विंडो के अंदर आप आ जाएंगे, जहां पर आपको सारे अध्याय देखने को मिलेंगे। जब आप क्लिक करोगे तो वो आपको वो अध्याय आपको बहुत अच्छे क्वालिटी वीडियो के साथ एक्सप्लेनेशन देखने को मिलेगा कुछ इस तरह से। तो बस करना क्या है, बहुत अच्छी क्वालिटी की वीडियो देखो और उसके बाद अपनी पढ़ाई करो। पर बने कहां रहना है आपको, बने रहना Magnet Brains hindi के साथ, जो देता है सेवन से लेकर ट्वेल्थ तक का एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री में। आपके जितने भी छोटे बड़े भाई बहन हो, आपके फ्रेंड्स हो, आप उनको हमारे बारे में बताइए, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए। Thank you.